तो मैं ये ये कल्चरल प्रोग्राम है मैं उसमें आया हूँ और कहीं भी कोई भी प्रोग्राम रहता है कल्चरल प्रोग्राम तो उसमें जो हमारे लोग रहते हैं आरगनाजर रहते हैं मैं जाता हूँ वह पर और अपनी सुब कामना भी देता हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है कि हमारे लोग आगे बता हैं कि 2014 से केंदर में भारती जन्ता पार्टी की सरकार आई आपको पता है जुम्ले की बात उन्होंने किया है सारे लोगों के पूरे देश के लोगों को बहका है उन्होंने कि हर अब्यक्ति के एकाउंट में 15-15 लाग रुपे आ जाएंगे हम काला धन भी देशों से लेके आएंगे सारी जन्ता इनके बाहकाव में आगई इन्होंने इबियम का घौटा लगिया तो सारी जन्ता अब 4 साल खत्म हो चुका है केंदर में सरकार हुई इनकी तो सारी जन्ता समझ चुकी है और अब इनकी सरकार इस बार नहीं आएगी इ ये तो सब्धा बहन जी के उपर डिपेंड है लेकिन बहन जी का इसा कहाना है वो तो मेडिया को भी कहती हैं मन्से उन्होंने कहा है कि अगर उनको समाध जने सीटे मिलेंगी हर प्रदेश में तो वो ज़रूर बरबंदन करेंगी लेकिन गंडबंदन करना ना करना ये बहुजन समाज पार्टी से भाहन जी का आसिरवाद मिला हुआ है एक बार आसिरवाद मुझे मिला था विधान सभा से रामपर खास प्रताबगर से मैं चुनाव लड़ा हुआ लेकिन इबियम का घोटाला हुआ आपको पता होगा घोटाले के कारण ये उत्तर प्रदेश म में भारती जनता पार्टी की सरकार बनी है अगर इबियम का घोटाला नहीं होता तुनी की सरकार नहीं बनती तो मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहूँगा जब मुझे आसिरवाद में लेगा मैं चुनाव लड़ा और मैं ही नहीं पुरे देश में बहुजन समाज पार्टी के गड़बंदन से आप वैसे ही जो बहुजन समाज पार्टी जीत के आगे अब बहुजन समाज पार्टी जीत के आगे अब बहुजन कुमारी मायोती जी इस देश के प्रधान बंदन